पर क्याप्टा इंकम जो होता है आज हिंदुस्तान में सुपसे आगे तेलंगाना राज है हमारा परक्याप्टा इंकम आज 3,08,000 रूपय है बड़े-बड़े रियास्त जो महारास्टा, गुजरात, तामिलनाडू, करनाटका इन सारे राज्यों से हम आगे हो गए हैं दूसरी एक बात परक्याप्टा पावर यूटिलाइजेशन पैज जब तिलंगाना बनाता हजार पचास हमारा परक्याप्टा पावर यूटिलाइज आज 2140 यूटिलाइज आल्मोस्ट डबल हो गया है उसमें भी इंदुस्तान में हम अवल दर्जे में है इंडस्ट्री कैसा चल रहा है आईटी कैसा चल रहा है आप तमाम जनाब जानते ही हैं इसके साथ जहां तक अकलियती बहभूदी का कावश्चा है यह की बात मैं आपके सामने रखना चाहूंगा ज़्यादा नहीं कहूंगा सब आपके सामने हैं हमारे आसद बाई तमाम खायदियन मेरे से गुजारिश के थे के अनिसल गुर्बा का तामीर होना चाहिए अब तयार हो गया बहुत यह अच्छे अंदास में वो बिल्कुल हमारे सामने कड़ा हुआ है दूसरी बात है TRS अभी BRS के हुकुमत आने से पहले यहा कांग्रेस पार्टी का हुकुमत था दस साल के लिए पूरे कांग्रेस के हुकुमत के दस साल के दाओर में माइनार्टी विल्फेर के लिए उन्होंने कर्ट किया ग्यारासो असी करोड रुपे याने के 1200 समजी राउन्ड फिगर भी है, पूरे दस सालों में, जब से TRS सरकार अब BRS बन गई है, जब से BRS सरकार आई है, इन दस सालों में यानिके 9 साल गुजर गए, दसवा साल का बजट पेश भी हुआ, फुल मिला करके देखे तो 12,000 करोड रुपए यह सरकार ने कर्च किया है, यह मिनिस्टी के साइट में यह फिगर देखने को मिलता है, तो आप एक बात से समझ सकते हैं कितना क्या हो रहा है, जहां तक देहाती हमारे किसान जो आत्मा अच्या कर रहे थे, यह भी किसान आज उस आलत में नहीं है, तो भी सुदर गए, जो जिन्दगी को तलाशते हो, यह में केती हुआ है दान का, सिर्फ तलंगाना रियासत में चपन लाग चालीस हजार एकड यहां पे, यह पूरा हिंदुस्तान में, जितना है उससे भी ज़्यादा हमारे पास अब हुआ है, कल्टिवेट हुआ है, यह भी हमारा एक निशाना देख सकते हैं, पीने का पानी का मसला खतम हो गया, करंट का मसला खतम हो गया, बेरोज़गारी का मसला भी दिरे-दिरे खतम होते जा रहे हैं, इसके साथे साथ हम तो आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन देश पीछे जा रहा है, यह कहने के लिए मैं शरम नहीं करूँगा, लेकिन मरकज में चो सरकार बैटी हमारे बराबर तिलंगाने के बराबर काम करता, तो हमारे GSDP कम से कम तीन से चारला का और बढ़ने थी, इसमें हमको मार पड़ा है, और देश आज एक अजीब दोर से गुजर रहा है, यह हम तमाम लोग जानते हैं, मैं बुजरुगों से, नौजवान भाईयों से, सुभी दानी सुरंस से मेरा खुजारिस है, कि हिंदुस्तान हमारा है, हर हालत में इस देश को बचाना है, चोड़े-चोड़े मुश्किल तो आते रहेंगे, इंशालला आपका तावून हो, लड़ते रहेंगे आकर आकर तक, यह temporary phase है, कुछ होने वाला नहीं है, असलियत का, इंस लेकिन अंदेर नहीं है, इसलिये बिलकुल हम आगे बढ़ेंगे, यह देश सुभी का है, यह देश हमारा है, इस देश को महफूज रखेंगे, इसमें हम अपने आकरी खून का बून तक भी लड़ते रहेंगे, लेकिन कहीं काम प्रमेज नहीं होंगे, इसका हमारे गंगा पर विश्वास रखिये, जब वक्त आए, तो जोश से नहीं, हम लोग होश से काम ले, होश यारिस से काम ले, देश को बचाने का काम जरूर करे, यह मेरा गुजारिश है, और एक बात मैं कुश्यों के साथ कहना चाहता हूँ, देश के राजनीती में चलने का मेरा इरादा हुआ, जो गुजर रहा है इंदुस्तान पे उसको सुदारने के लिए, मुझे खुद अप्सूस है, कि दुस बगल रियास्त महाराश्त में गए, तेलंगाने से भी ज़्यादा वहाँ पे वेलकम हो रहा है, तेलंगाने से भी ज़्यादा तेदात में, हमारे बोधन के शे सही पार्टी के लिए, इन्शालला आगे जाके कहीं कामियापे हमें मिलेंगे, हर हालत में इस देश को बचाने का हम बरपूर कोशिश करेंगे, फिर एक बार में तहे दिल से सारे बुजरुगों को, सारे भाईयों को जो भी यहां तश्रीफ लाए हैं, जो नहीं भी लाए हैं, सारे हमारे रियासत के और मुलक के, मुस्लिम कोम के जितने भी हमारे बुजरुग बाई बहन माये हैं, अब तमाम लोगों को इस मुकद्दस और मुबारक, रमजान माय का फिर एक बार मुबारक पेश करते हुए, मैं रुकसत लेता हूँ. आली जनाब मौतरम मौलाना रिजवान खुरेशी सहाब, इमाम मक्का मस्जिद से गुजारिश की जाती हैं कि वो दूआ फरमाएं.